सोलन शेहर को एजुकेशन हप के नाम से जाना जाता है, यहाँ बहुत से कॉलेज और विश्व विद्धियाली है, स्वभाविक तौर पर यहाँ पर युवाओं की संख्या अधिक है देश के कोने कोने से यहाँ विद्धियार थी, शिक्षा क्रहन करने के लिए आती हैं, ले से देखकर ऐसा लगता है कि शेहर की युवा इस नशे की दलदल में बेहत अधिक फंस चुके हैं, सोलन पुलिस नशे का काला कारोबार करने वालों पर लगातार शिकंचा कस्ते होई जा रही है, एसपी सोलन अजय कुमार राना ने शेहरवासियों से सहयुक की अपील की औ पुरी तरह से सक्रिय कर दिया गया है, जैसे ही कोई नशे का सौदागर नशे की खेब के साथ जिला में आता है, तो उसे तुरंत गिरफतार कर सलाखों के पिछे पहुचा दिया जाता है, पिछले कल युवक और युवती को 150 कराम चित्टे के साथ गिरफतार किया है, उन् लेकिन इस बार एक बड़ी खेब हात लगी है, इस घटना से कई बड़े घुलासे होने की उमीद की जा रही है जो 1500 ग्राम चित्टा है, आम तो रपे एक ग्राम, दो ग्राम, पांच ग्राम इतने तक पकड़े जा रहे थे, और ये काफी बड़ी खेब पकड़ी गई है, तो उमीद है कि इससे हमें आगे और काफी लीट मिलेगी, इसलाह ये रहेगी कि ऐसे लोगों से दूर रहे और अपने ही सेहर की तो जान रखें, क्योंकि ऐसे लोग सबको आधी बना देंगे, आधी बनाने क्या तो आदमी अपने समार से भी दूर आता है, अपने परिवार से भी दूर आता है। सुहाने मौसम में हिवाशल की पसंदिदा मारूती कारों पर आकर्शक ओफर, चुनिये नई ब्रिजा, डिजायर, स्विफ्ट, ओल्टो या फिर वैगिनार, गोईल मोटर्स के जिला शिमला, सोलन, सिर्मोर और की नौर के हर कोने में, सेल्स और सर्विस का विशाल नेटव आपके घरद्वार पर सुविधाएं, मारूती सुजुकी की गाड़ियों की बुकिंग के लिए संपर करें, 93170-00172 पर